नमस्कार, आदाब। Indian tv news पर मैं हूं जुनैद आपके साथ। छतरपुर पुलिस ने एक हाई प्रोफाइल सेक्स रैकेट का खुलासा किया है। छतरपुर से पुलिस ने एक हाई प्रोफाइल सेक्स रैकेट का खुलासा किया है। इस सेक्स रैकेट में 3 युवतियां और 3 युवक मौके पर आपत्तिजनक स्थिति में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए हैं। जी हां, सिविल लाइन थाना पुलिस ने इस सेक्स रैकेट का कांड खुलासा करने के लिए एक युवक को ग्राहक बनाकर दुर्गा कॉलोनी में बने मकान पर भेजा था। जब पुलिस को मिली शिकायत सही पाई गई तो पुलिस की टीम ने देर रात इस अड्डे पर छापा मारा तो इस अड्डे पर 3 युवक और 3 युवतियां गिरफ्तार किए। पकड़ी गई 2 युवतियां सेक्स रैकेट चलाने वाली महिला इन युवतियों को मुंबई से बुलाकर सोशल मीडिया में व्हाट्सएप की मदद से युवतियों के फोटो दिखाकर इनके रेट तय करती थी और ग्राहक से सौदा करती थी। सेक्स रैकेट चलाने वाली महिला के फोन नंबर पर शहर के नामी गिरामी लोगों के व्हाट्सएप नंबर और उनसे हुई बातों की रिकॉर्डिंग भी पुलिस को मिली है। सेक्स रैकेट चलाने वाली महिला ऑनलाइन पेमेंट इन ग्राहकों से लेती थी, जिनकी जांच पुलिस कर रही है। पकड़ी गई एक महिला 2016 में भी सेक्स रैकेट चलाने के आरोप में गिरफ्तार हो चुकी है। पुलिस ने पकड़ी गई 3 युवतियों और 3 युवकों को गिरफ्तार कर अदालत में पेश किया है।
सर, एक सेक्स रैकेट का खुलासा हुआ है, कितने लोग पकड़े हैं, कहाँ से पकड़े, किस तरह की कार्रवाई हुई है,
सिविल लाइन थाना अंतर्गत दुर्गा कॉलोनी से लगातार एक शिकायत आ रही थी कि एक महिला अपने एकांत में स्थित मकान में लगातार सेक्स रैकेट चला रही है, जिसकी जांच करने पर यह मामला लगभग सही पाया गया। इसलिए पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशन में एक टीम गठित की गई, जिसमें सीएसपी सर, डीएसपी महिला प्रकोष्ठ, डीएसपी एजेके और थाना प्रभारी द्वारा एक टीम बनाई गई और इस टीम द्वारा वहां पर दबिश दी गई तो वहां पर 3 महिलाएं आपत्तिजनक स्थिति में 3 पुरुषों के साथ पाई गई थीं।
कैसे ये व्यापार करती थी, व्हाट्सएप चैटिंग भी मिली है, कुछ फोटोग्राफ से भी जानकारी लगी है।
अभी जो प्रारंभिक जांच में बिंदु आए हैं, ये महिला अपने व्हाट्सएप नंबर से लोगों को फ़ोटो भेज के और उसके जो परमानेंट ग्राहक जैसे व्यक्ति थे उनसे व्यापार तय करती थी और फिर ये काम शुरू करते थे।
सर, बताया जा रहा है खाते में पैसे मंगाकर ये सौदा करती थी, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन।
ऑनलाइन ऑनलाइन पेमेंट।
अभी इन बिंदुओं की जांच की जा रही है, क्योंकि हमने जो अपना पंटर भेजा था उसने तो नगद पैसे दिए थे, लेकिन ये सब सूचनाएं थी तो इनकी भी जांच की जा रही है लगातार।
कहाँ कहाँ की लड़कियाँ पाई गई सर? और उससे पहले भी इस बार एक बार ये जो धंधा कराने वाली है वो पहले महिला पकड़ी गई थी 2016 में।
ये जो लड़कियां पकड़ी गई इनसे पहली जो पूछताछ की गई उसमें इन्होंने अपना पता मुंबई बताया है और जो महिला है वो छतरपुर की रहने वाली और पहले भी एक दो बार शायद सेक्स रैकेट में पकड़ी गई है, तो उसका पुराना रिकॉर्ड भी निकाला जा रहा है और इन सब बिंदुओं पर जांच की जा रही है।
अगर सर खाते में पैसे जाते होंगे तो इसकी जांच होगी क्या, किस लोगों ने भेजा क्या होगा?
अभी हम खाते की डिटेल्स के लिए लेटर लिखेंगे बैंक को और फिर जांच की जाएगी वो पैसे कहाँ से आ रहे थे, क्यों आ रहे थे।
इनकी मेडिकल भी कराया जाएगा सर, क्योंकि धंधा कराती थी एड्स वगैरह की भी जांच।
जी बिल्कुल, मेडिकल कराना एक रूटीन प्रक्रिया है, तो इनका मेडिकल कराया जाएगा, सभी आरोपियों का मेडिकल कराया जाता है।
दोस्तों, इसी तरह की हर छोटी बड़ी और अपने आसपास की हर खबर को जानने के लिए देखते रहिए Indian tv news और जल्दी से वो लाल बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।